सबसे बड़ी बात तो ये है कि Vrindavan की जो महिमा है ना, वो अद्भुत और अतुलनीय है, इसके बराबर कुछ भी नहीं है।
उसके बाद रात भर सोया नहीं हूँ, डायरेक्ट यहीं पे आया हूँ कि महाराज जी से पहले दर्शन करना है, उसके बाद ही कहीं जाना है।
तो यहाँ से वो गाड़ी से गुरु जी के दर्शन हुए थे, दो पल के नैन मिले थे, निहाल हो गया उसमें तो, क्या बात है। उसके बाद से मतलब कुछ करना नहीं पड़ा, अरे खूब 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 आनंद है। मतलब वो जैसे कुछ कहते नहीं है, बस देख के निहाल कर देते हैं, वैसा है, मतलब ये बात है बिल्कुल।
महाराज जी की कोई भी बात है, हर बातें ही अच्छी लगती है। एक बात अगर कोई काटने लायक अगर कोई कह दे, प्योरिटी होती है महाराज जी में।
बैटरी है, रिचार्ज होती है, तो उस तरीके की अनुभूति होती है। मैं यहाँ आता हूँ, एक महीने के बीच में जैसे आ गया फिर जाता हूँ, तो एक दो महीने बड़े आराम से सारी चीज़ें चलती हैं।
संघर्ष के बाद जो आनंद आता है, जो सुबह आठ बजे के बाद लाइन में लगने के बाद टोकन मिला तो उसकी वैल्यू पता लग रही है कि ये आसान नहीं है।
राधे राधे जी।
राधे राधे।
कहाँ से आए आप?
मैं मुंबई से, स्पेशली फ्रॉम मुंबई से।
अच्छा, तो आ, मुंबई से Vrindavan आने का क्या मकसद है आपका?
मुंबई से मैं Vrindavan आने का मेरा मकसद है कि भगवत प्राप्ति करना है।
अच्छा।
क्योंकि मैं महाराज जी का पहले से ही यूट्यूब पे सुनता था।
जी, जी, जी।
तो मुझे क्या लगा कि ये जो संसार है सब झूठा है, मात्र प्रभु ही जो आनंद है। क्योंकि मैंने ऑलरेडी बहुत से लाइफ में चीज़ अनुभव किया जिसमें हमको वहाँ पे सुख प्राप्ति के लिए देखा तो वहाँ पे दुख ही दुख था। तो प्रभु का नाम जप करना और फिर सेवकवाणी का अध्ययन करना, फिर नियम से रहना, तो हमको एक अधिक चीज़ अनुभव हुआ कि हाँ रियल में यही सब कुछ है, बाकी सब झूठ है। और मैंने सदगुरु का आश्रय लिया और उनका नियम का जो भी हो सका पालन किया, तो मुझे मार्गदर्शन हुआ। तो मुझे ये लगा कि Vrindavan ही एक विश्राम ठोर है, जो हमको जितना समय मिलता है हर दो महीने तीन महीने में हम Vrindavan आते रहते हैं।
जी जी। तो स्पेशली आप मुंबई से महाराज जी से मिलने के लिए आए यहाँ पर?
हाँ, स्पेशली मैं महाराज जी से मिलने, उनका सत्संग सुनने आते हैं, राधा वल्लभ लाल जी का, और फिर यहाँ पे जो परिक्रमा मार्ग ये सब स्पेशली जो पर्पज़ है हमारे सदगुरु जी हैं।
जी, तो महाराज जी का परिचय कब मिला और कब से महाराज जी का सत्संग सुनने लगे आप?
हाँ। महाराज जी का परिचय कि हमारे इधर एक पहले से ही एक Vrindavan में रहते हैं बड़े पापा।
अच्छा।
वो तो उनके माध्यम से हम यहाँ पे आए।
जी, जी, जी।
और उन्होंने हमें मार्गदर्शन दिया कि महाराज जी, तो वो इसी माध्यम से मैं महाराज जी के शरण में आ गया।
जी, जी।
हाँ।
तो जब आपने महाराज जी का सत्संग सुना तो महाराज जी क्या क्या बातें आपको सबसे अच्छी लगी जिसके कारण आपको लगा कि महाराज जी का सत्संग सुनने से जीवन में काफ़ी परिवर्तन आ सकता है?
आ, जो सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि महाराज जी ने एक सिंपल चीज़ बोला कि अगर कोई कितना भी गंदा हो, नीच अधम पापी हो, लेकिन नाम और एक निष्ठा जो है वो उस चीज़ से भवसागर से दूर कर सकता है।
जी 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 जी
और ये एक दीर्घकाल होना चाहिए और गुरु के प्रति निष्ठा होना चाहिए।
जी
और सत्संग में ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं जो गुरु का वो पालन करना चाहिए।
जी जी
तो नाम जो सबसे बड़ी चीज़ है, प्रभु का आश्रय और नाम जप करना, और वो निष्ठा होना चाहिए बस। तो इससे जीवन में परिवर्तन हो जाता है, क्योंकि हमारे अंदर कोई ऐसा सामर्थ्य नहीं है कि और कुछ कर सके।
जी
तो ये नाम ही सबसे बड़ा शरणागत का आश्रय है, यही है सबसे बड़ा।
राधे राधे जी।
राधा राधा भैया, राधे राधा।
कहाँ से आए आप?
हम मध्य प्रदेश कालापीपल से आए हैं।
अच्छा, क्या करते हैं आप?
हम स्टूडेंट हैं अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर, मतलब स्टूडेंट हैं हम।
अच्छा, कौन से स्टैंडर्ड में पढ़ाई करते हैं आप?
हाँ, सेकंड सेमेस्टर में अभी।
अच्छा, तो महाराज जी का सत्संग सुनते हैं आप?
जी जी। हाँ सुन रहे हैं ना, पिछले दो साल सुन रहे हैं।
कब से सुन रहे हैं? दो साल से सुन रहे हैं।
जी जी।
तो जीवन में कुछ चेंजेस आए महाराज जी के सत्संग के प्रभाव से?
खूब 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 चेंजेस आए। जैसे पहले क्या था, जैसे मतलब भक्ति को एक उस प्रकार बताया गया था कि मतलब आप ये करना है वो करना है, या फिर मतलब काफ़ी प्रपंच बहुत ज़्यादा थे।
जी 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 जी
नहीं, उसका फिर ये भी था कि उन भक्ति आप कर रहे हो तो उसके प्रति भगवान से कुछ लेने की थी, सौदा टाइप भी था।
बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी
फिर जब हमने जैसे हमारे इस कॉलेज के अंदर भी आया था, मतलब भक्ति रस मतलब एक वो था हमको पढ़ने का था, उसके अंदर जब हमने पढ़ा था जैसे मतलब जो हमारे नानक देव हैं, नामदेव हैं, कबीरदास जी है, जब इनका चरित्र पढ़ा जो इनका देखा था कि मतलब इनने जो विशुद्ध चीज़ करी, बस सिर्फ नाम जप पे रही और कुछ भी नहीं करा।
जी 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 बिल्कुल जी बिल्कुल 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 बिल्कुल
और जैसे मतलब जो दुख वगैरह आता है तो उसमें वो चौपाई रहती है वो कि काहू ना काहू सुख दुख कर दाता, निज कृत कर्म भोग सब भ्राता।
बिल्कुल जी
तो उसको सहते हुए, सुख दुख को सहते हुए बस सिर्फ नाम जप करो, यही सब विशुद्ध भक्ति थी। वही वही सेम बात मतलब गुरु जी को उसमें मिली।
बिल्कुल बिल्कुल
फिर उसका काफ़ी मतलब निहाल हो गया। फिर उसका जैसे दो साल सुन रहे थे, फिर आज से दो महीने पहले हम Vrindavan आए थे, तो यहाँ से वो गाड़ी से गुरु जी के दर्शन हुए थे, दो पल के नैन मिले थे, निहाल हो गया उसमें तो, क्या बात है।
जी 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 जी
उसके बाद से मतलब कुछ करना नहीं पड़ा कि क्या जो गुरु जी कहते हैं कि ये छोड़ो वो करना है वो करना है, सब सहज हो जाता है, कुछ करने की आवश्यकता नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल जी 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 बिल्कुल। तो अ, दो साल से आप लगातार महाराज जी का सत्संग सुन रहे हैं, तो जब आपने स्टार्ट में महाराज जी का सत्संग सुना तो महाराज जी में ऐसा आपने क्या देखा, या महाराज जी के वचनों में ऐसा क्या देखा, वाणी जी के महाराज जी की वाणी में ऐसा क्या देखा जिसके कारण आप महाराज जी के प्रति इतना आकर्षित हुए और दो साल से लगातार महाराज जी का सत्संग सुन रहे हैं आप?
हाँ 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 हाँ। जैसे महाराज जी सबसे पहले नाम जप पे जो बहुत वो थे, जैसे हम पहले रामचरितमानस पढ़ते तो उसके अंदर में तुलसीदास जी ने बताया था, फिर वही सेम बात गुरु जी ने कही थी।
बिल्कुल। जी
तो वो फिर उसके बाद जैसे हम अलग अलग उद्देश्य देते हैं युवाओं को, जैसे ब्रह्मचर्य का और उसका दैनिक दिनचर्या कैसी होनी चाहिए, सुबह उठने का, तो ये काफ़ी मतलब लगा कि यार ये अपने मतलब लाइफ में आगे फ्यूचर में काफ़ी बेनिफिट रहेगा, इसलिए उनसे सुनते थे।
जी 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 बिल्कुल जी जी बिल्कुल बिल्कुल
बाकी फिर दो महीने बाद मतलब फिर पूरे बिक गए। <laughs> फिर मैं सिर्फ सुनते दो महीने पहले तक तो कि सबके सुनते थे, उनके सुनते, राजेंद्र दास जी के सुनते थे, सबके सुनते थे, पर फिर तो पूरे ही बिक गए बस, फिर कुछ नहीं बचा
पूरे अच्छा। जी जी। मतलब दो महीने बाद आप पूरा जी जी जी।
उनके दर्शन के बाद बस। जी जी जी।
तो लाइफ में महाराज जी से जुड़कर जी महाराज जी का परिचय मिलकर कैसी आनंद की अनुभूति हो रही है आप?
ये ऐसा ही है जैसे मतलब वो श्री जी की निज सखी हैं वो तो।
जी जी।
हम पतितन पर कृपा करने के लिए श्री जी ने भेजा, बस वही वही है बस।
तो पहले से Vrindavan आया था या जब से महाराज जी का परिचय मिले तब से आने लगे?
तभी आए थे बस, आज से दो महीने पहले प्रथम बार।
अच्छा।
उसके पहले नहीं आए थे।
सत्संग दो साल से सुन रहे लेकिन लेकिन दो महीने पहले आए थे।
हाँ, बस पहले आए, दो महीने पहले आए थे बस, ये है।
जी जी तो आ, कैसा लगता है जब जब Vrindavan आते हैं महाराज श्री का दर्शन करते हैं?
जी जी। अरे खूब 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 आनंद है, मतलब वो जैसे कुछ कहते नहीं है, बस देख के निहाल कर देते हैं, वैसा है मतलब, ये बात है बिल्कुल।
राधे राधे जी।
राधे राधे।
कहाँ से आए आप?
मैं विंध्यवासिनी धाम विंध्याचल है काशी और प्रयाग के मध्य में पड़ता है, वहाँ से आया हूँ।
जी।
वहाँ का पुरोहित पुजारी भी हूँ।
अच्छा, तो वहाँ से Vrindavan स्पेशली खासकर आने का मकसद महाराज जी से मिलने के लिए?
से मिलना है, क्योंकि अभी एक महीने पहले मैं आया था तो मैं बारह से चौदह घंटे थे बाई कार मैं निकला था सब जगह दर्शन के लिए, काफ़ी कुछ फ्रेंड लोग थे साथ में।
जी। जी, जी, जी। जी,
तो महाराज जी का दर्शन हुआ उस दिन, जैसा कि भैया ने कहा ना, उस दिन सच में ऐसा लगा कि जो दीपक बन के अंदर जो जल जो बन के तैयार है वो जलने के लिए अब तैयार है, ऐसा लगता है।
जी। जी जी जी। जी, जी, जी। बिल्कुल, जी जी। तो जब से महाराज से जुड़े जीवन में क्या क्या बदलाव आ रहे हैं आपके?
महाराज जी नाम पे फोकस ज़्यादा देते हैं, तो मैं लगभग सात साल से एकादशी का व्रत रहता हूँ और कुछ नियम संयम करता हूँ, उतना कर नहीं पाता हूँ, समुद्र है, बूंद हूँ जल का एक, हाँ, लेकिन फिर भी वो नाम पे फोकस करते हैं।
जी जी।
अभी तक मैं समझ नहीं पाया था और इधर कुछ मतलब महीनों से मैं नाम जप करने लगा हूँ।
जी, जी। जी, जी। जी, जी।
मैं लगातार नाम जप कर रहा हूँ।
जी।
महाराज जी से दो चार क्वेश्चन मन में हैं, लेकिन अभी पूरी तरीके से यहाँ की जानकारी नहीं थी।
जी। जी, जी,
ये सत्संग सुन रहा सुन रहा हूँ, जो करते हैं बांके बिहारी जी ही करते हैं, तो सत्संग से शायद कुछ और जीवन में समझने का मौका मिले, बदलाव कुछ मिले।
जी, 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 जी। जी।
और बस यही दो चीज़ क्वेश्चन है कि क्या रामानुज संप्रदाय मतलब इष्ट और गुरु जो दो चीज़ है, जो दो बातें हैं, तो मन में पहले कौन आना चाहिए, इष्ट या गुरु?
जी। जी। जी।
अ, तो अ, महाराज जी का क्या क्या बात सबसे अच्छी लगी जिसके कारण आप महाराज जी के प्रति इतना आकर्षित हुए?
महाराज जी की कोई भी बात है, हर बातें ही अच्छी लगती हैं। एक बात अगर कोई काटने लायक अगर कोई कह दे, प्योरिटी होती है महाराज जी में। इतने सालों से लगातार संतों को सुनते आए हैं, किसी की बुराई नहीं है, सभी अपने आप में पूजनीय हैं, लेकिन महाराज जी का एक भी बात कहीं से कोई भी काटने लायक नहीं है।
जी, जी, जी।
कोई भी व्यक्ति अगर काट दे या उस पर लेकिन किंतु परंतु लगा दे तो मैं समझता हूँ कि वो ठीक नहीं है।
जी, जी। तो जैसे कि जानते हैं कि आप, जैसे कि आपने कहा कि आप पहले भी एक बार महाराज जी के दर्शन कर चुके, एक महीने पहले कर चुके,
पहले आया था, बस चौदह घंटे लगभग थे यहाँ पे, रात ग्यारह बजे आए थे, रूम लिए, एक बजे डेढ़ बजे वहाँ से महाराज जी का दर्शन किए, सुबह में बांके बिहारी का दर्शन, राधा बल्लभ।
तो अभी कैसा लग रहा है?
अभी तो मतलब एक अलग ही फीलिंग है मन में, एक अलग ही मतलब ये हुआ कि पहले महाराज जी के आश्रम आओ, यहाँ के बगल में रूम लो, ये पूरा पूरा सिस्टम बनाया गया। और अभी एकांतिक वार्ता के लिए भी सुन रहा हूँ, कल भी रहूँगा, मैं भी परसों।
कैसा लग रहा है अभी?
मतलब बता ही नहीं सकता हूँ।
राधे राधे।
राधे राधे।
कहाँ से आए?
मैं दिल्ली से।
दिल्ली से आए। आप?
दिल्ली से।
क्या करते हैं आप दिल्ली में?
मैं एडवोकेट हूँ।
अच्छा।
वकालत करता हूँ।
आप क्या करते हैं?
मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ विप्रो में।
अच्छा, तो कब से महाराज जी के सत्संग सुन रहे हैं आप?
मेरे को करीब पाँच छः महीने हो गए और हमारे घर में लगभग सभी सुनते हैं।
अच्छा।
तो मेरे मेरे माता पिता कहीं और मानते हैं, बट मुझे यहाँ थोड़ा लगन लगी।
तो पाँच छः महीने से क्या क्या बदलाव आया जीवन में?
थोड़ा ठहराव आ गया थोड़ा पहले जैसे हर चीज़ को सोचना, ओवर थिंकिंग, ओवर एनालिसिस, और हमारे प्रोफेशन में एक, एक मेंटल प्रेशर भी बहुत रहता है, तो उन चीज़ों को सोचना वो कम हुआ, क्योंकि अब छोड़ देते हैं प्रभु के ऊपर, जो होगा अच्छा ही होगा।
जी। जी जी, जी। जी जी।
तो वो अपने आप पता नहीं कैसे ठीक हो जाता है सब कुछ, डाइस अपने आप हर जगह बैठ जाते हैं, I don't know कैसे।
जी।
और वो कहते हैं जैसे अभी कोई गुरु नहीं है तो अपने आप राधा राधा बोलिए, और या फिर एक दो श्लोक बताते हैं, कृष्णाय वासुदेवाय हरिये परमात्मने प्रणता क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः।
जी जी
जब भी कोई प्रॉब्लम आती है तो I start repeating, मन में चलता रहता है, क्योंकि अभी कोई डायरेक्शन नहीं है, तो जब तक डायरेक्शन ना मिले तो एटलीस्ट हाथ में कुछ हो।
जी जी, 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 आपके जीवन में क्या क्या चेंजेस आए और आप कब से महाराज जी के सत्संग सुन रहे हैं?
महाराज जी का सत्संग मैं पिछले चार महीने से सुन रहा हूँ। और महाराज जी जैसा कि कहते हैं कि सिर्फ कोई भी नाम हो पकड़ करके आप जपिए, तो हमने भी राधा राधा पकड़ लिया और जपने लगे। चार महीने से पिछले जप कर रहे हैं, उससे बड़ा सुकून मिलता है। और लाइफ में जो पैसे की इम्पोर्टेंस है कि नहीं पैसे कमाने हैं, काम करने हैं, तो उन सब से जैसे अब मन जो है वो महाराज जी की तरफ जुड़ गया। और बीच बीच में हर महीने में डेढ़ महीने में यहाँ मैं आता रहता हूँ।
जी।
और महाराज जी के दर्शन के लिए बस।
महाराज जी के दर्शन
और पहली बार सत्संग हॉल के लिए भी टोकन मिला मुझे महाराज जी की।
तो जब आपने स्टार्ट में महाराज जी का सत्संग सुना तो महाराज जी की क्या बातें सबसे अच्छी लगी या कौन सी बात ने आपको इतना आकर्षित किया महाराज जी की, जिसके कारण आप महाराज जी के प्रति इतना आकर्षित हुए?
महाराज जी का एक तो नाम जप के लिए प्रेरित करना, दूसरा ब्रह्मचर्य, और मतलब पराई माँ बहन को अपनी माँ बहन के हिसाब से ही देखना, तो ये ये बड़ा प्रभावित किया मुझे। और उसके बाद जो उनका पर निंदा से बचिए, दूसरों की निंदा मत करिए, तो ये चीज़ें बड़ा ही जीवन में मतलब बहुत परिवर्तन आया मेरे इन सब की वजह से। ये सारी चीज़ें लगभग छूट गई हैं इन तीन चार महीने में। और महाराज जी बड़ा मतलब बड़ा दुलार भी करते हैं, वो समझिए उनका बड़ी बड़ी कृपा है उनकी।
तो कैसा लग रहा है महाराज से जुड़कर?
बहुत बहुत अच्छा लग रहा है, वो मैं मतलब शब्द नहीं है
जैसे कि आपने कहा कि आप दो चार महीने में आ, आते रहते महाराज श्री के दर्शन करने, तो जब जब आते महाराज श्री का दर्शन करते कैसी आनंद की अनुभूति होती है आपको?
बहुत ज़्यादा आनंद मिलता है। आप ये समझिए कि जैसे वो आ, मतलब बैटरी है रिचार्ज होती है, तो उस तरीके का अनुभूत होती है। मैं यहाँ आता हूँ, एक महीने के बीच में जैसे आ गया फिर जाता हूँ तो एक दो महीने बड़े आराम से सारी चीज़ें चलती हैं और फिर से वापस पहुँच जाता हूँ यहाँ पे, इसीलिए हाँ, वो बड़ा आनंद मिलता है।
जी जी जी
जैसे अब यहाँ पे आकर के यहाँ पे सुबह दर्शन मिल गया ठीक, नहीं तो वहाँ पे लोग लाइनों में खड़े रहते हैं भीड़ में, भीड़ के बीच में दर्शन उतना ही बहुत हो जाता है महाराज जी को देखना।
तो अभी कैसा लग रहा है, जैसे कि आपको टोकन भी मिल गया सत्संग सुनने का, तो अभी कैसा फील हो रहा है?
अभी तो मतलब वो आनंद जो है उसका मतलब शब्द नहीं है उसके लिए। हाँ, वो मतलब कैसे बताएं आपको कितना आनंद मिल रहा है इस चीज़ से कि हॉल में बैठने के लिए मिलेगा और महाराज जी का मतलब लाइव सत्संग मिलेगा सामने से।
आपको कैसा फील हो रहा है अभी?
संघर्ष के बाद जो आनंद आता है, जो सुबह आठ बजे के बाद लाइन में लगने के बाद टोकन मिला तो उसकी वैल्यू पता लग रही है कि ये आसान नहीं है।
जी जी जी
ना ये पथ आसान है और ना दर्शन आसान है।
बिल्कुल। तो महाराज जी की किन बातों ने इतना आकर्षित किया आपको?
सिंप्लिसिटी का जो सवालों का जवाब देने का तरीका है कुछ लाइनों में, वो I think उनको बहुत डिफरेंशिएट करता है हर किसी से।
जी जी बिल्कुल, जी जी।
तो शायद वो बहुत लोग नहीं दे पाते।
जी जी जी।
तो ये कोई भक्ति जिसमें डूबा हो शायद वही दे सकता है।
बिल्कुल।
तो बाकी हम जो आयाम सोच नहीं पाते वो बता देते हैं।
जी।
तो यही आकर्षित करता है।
जी जी।
राधे कहाँ से आए?
राधे राधे। मैं रहने वाला तो राजस्थान का हूँ, लेकिन गुरुजी की कृपा से Vrindavan में वास मिल गया है।
अच्छा, तो कब से महाराज जी का सत्संग सुन रहे हैं?
दो वर्ष पहले से।
दो साल हो गया। तो जीवन में महाराज जी के सत्संग के प्रभाव से क्या क्या बदलाव है आपके?
सबसे बड़ा परिवर्तन तो आया है कि पहले संसार की बातें सुनना, गाने सुनना, नाचना गाना बहुत पसंद था, लेकिन जब पहली बार उनकी एक वीडियो देखी मैंने, मेरी एकदम मतलब ऐसे किसी ने अटैक सा कर दिया हो माइंड के ऊपर।
जी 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 बिल्कुल।
मतलब ये क्या ज़िंदगी है, मैं क्या देख रहा हूँ, क्या सोच रहा हूँ, सबसे डिफरेंट।
जी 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 जी
उनको सुनते सुनते मतलब मेरा तो मतलब एकदम मानसिकता ही परिवर्तित होती चली गई। मैंने कुछ महीने लगातार उनका सत्संग सुना, एकांतिक सुनी, फिर यहाँ आया तो मतलब ऐसा लगा कि अब यहाँ से जाऊँ नहीं, मैं वापस नहीं जाना मुझे।
जी जी बिल्कुल।
लेकिन परिवार का, परिवार के लोग नहीं समझेंगे उस बात को, वो लोग आप पे दबाव बनाते हैं, मुझ पे भी बड़ा दबाव बनाया गया, लेकिन फिर भी मैंने कहा नहीं, लाडली की शरण में रहना है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। जी
तो उनको समझा बुझा के अब एक महीने डेढ़ महीने से Vrindavan में वास कर रहा हूँ श्री जी कृपा से।
जी जी। तो जब आपने पहली बार महाराज जी का सत्संग सुना तो महाराज जी के सत्संग में ऐसी कौन सी बात सबसे अच्छी लगी, या महाराज जी में आपने ऐसा क्या देखा जिसके कारण आप महाराज जी के प्रति इतना आकर्षित हुए और महाराज जी ने जिन बातों को धारण करने के लिए कहा है उन बातों को अपने लाइफ में अप्लाई करके जीवन में इतना चेंजेस आया है आपके?
सबसे बड़ी बात तो यह है कि महाराज जी ने भक्ति को जितना सरल कर दिया ना, उतना कि मैंने जब भी भक्ति के बारे में सुना है या पढ़ा है तो मतलब एकादशी व्रत करो, ये करो, उपासना करो, छोटी सी गलती होने पर भगवान दंड देते हैं, तो बड़ा भय था कि भगवान ऐसे हैं क्या।
जी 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 जी
पर महाराज जी ने कहा कितनी भी बड़ी गलती हो जाए, आश्रित, आश्रय में बहुत ताकत है।
जी जी बिल्कुल
और सबसे बड़ी बात नाम जप, जैसे भी बने आपसे भाव कुभाव अनख आलस हूँ, नाम जपत मंगल दस दिशों।
जी बिल्कुल
कि आप भाव से जपो, कुभाव से जपो, बस बस नाम जपो।
जी
नाम जपने से आपके अंदर वो सब कुछ प्रकट हो जाएगा जो कि साधना से प्रकट होता है।
जी
और सच में हमने वो फील भी किया, महसूस किया अपने अंदर, बहुत महसूस किया।
जी। तो आप जैसे कि दो साल से महाराज जी का सत्संग सुन रहे हैं, तो आपके डेली लाइफ स्टाइल में, आपके विचार में पहले क्या था और अब क्या है?
पहले का तो ये था, देखो पहले तो जो साधारण बुद्धि होती संसार की वैसी ही थी, लेकिन जैसे मान लो भक्ति का मतलब ये था भगवान के पास गए, हाथ जोड़े, भगवान मेरी इच्छा पूरी कर दो, जैसे मैं बोलता था मेरे माता पिता पर अपनी कृपा बनाए रखना।
जी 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 जी
लेकिन अब ऐसा नहीं है, क्योंकि जैसे माँ को एक बच्चे का पता होता है कि उसे क्या चाहिए, गुरुजी ने बताया कि श्री जी को सब पता है कि उसे क्या चाहिए, तो ऐसी कोई मांग नहीं है कि क्या चाहिए, क्योंकि जो कहते हैं ना, जो इच्छा करी हो मन माही, हरि प्रसाद कछु दुर्लभ नाही।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल।
जो इच्छा हृदय में आती है वो अपने आप ऐसा लगता है जैसे पूरी होती जा रही है, पूरी होती जा रही है। तो बस
जी। तो जैसे कि आपने कहा कि आप दो साल से सुन रहे हैं, लेकिन आप दो महीने से Vrindavan वास कर रहे हैं, तो आपने Vrindavan के बारे में ऐसा क्या सुना, या यहाँ के जैसे खग मृग पशु पंछी रसरानी, यमुना रसरानी, तो महाराज जी के सत्संग में ऐसा आपने क्या महिमा सुनी जिसके कारण आप महाराज Vrindavan धाम के प्रति इतना लगाव हो गया आपका?
सबसे बड़ी बात तो ये है कि Vrindavan की जो महिमा है ना, वो अद्भुत और अतुलनीय है, इसके बराबर कुछ भी नहीं है।
जी जी जी
महाराज जी बार बार कहते हैं कि Vrindavan में अगर आपका शरीर छूट जाता है तो आप यदि भजन करने योग्य हो नहीं हो, आपको श्री जी की प्राप्ति हो जाती है।
जी जी जी। राधे राधे जी।
राधे राधे।
कहाँ से आए?
पटना से।
अच्छा, क्या करते हैं आप?
मैं हॉस्पिटल में काम करता हूँ।
तो कब से महाराज जी का सत्संग सुन रहे हैं आप?
एक साल हो गए।
एक साल हो गया। तो कुछ चेंजेस आए लाइफ में जब से स्टार्ट किया महाराज जी का सत्संग सुनना?
बहुत कुछ आया है। पहली बात तो गुस्सा थोड़ा कम आने लगा, पहले थोड़ा बहुत हर छोटी छोटी बात से चिढ़ जाता था, लेकिन उनको सुनने के बाद थोड़ा सा ठहराव आया है।
जी जी जी
बहुत कभी कभी होता था कि फैमिली या जो जनरली सबके साथ होता है कि फैमिली प्रॉब्लम में थोड़ा सा आप तुरंत निराश हो जाते हो, बट वहाँ पे निराश काम नहीं चलता है, आपको हिम्मत रखनी होती है।
जी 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 बिल्कुल।
तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें आई हैं जो महाराज जी के जो मुख से वाणी से जो निकली है, वो सुनने के बाद काफ़ी परिवर्तन आया है।
जी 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 जी
और उसको सहन करने का और उसको उससे मतलब कि लड़ने का जो विपदा आई है, तो काफ़ी सहायता मिली है इसमें।
जी। तो महाराज जी के क्या क्या बातें सबसे अच्छी लगती है जिसके कारण आप महाराज जी के प्रति इतना आकर्षित हुए हैं?
उनकी हर एक वाणी अच्छी लगती है, वो उनके मुख से हर एक शब्द जो है वो महिमा प्यारी है, और उसको हर एक शब्द जो है वो दिल को छू जाती है और बस उसमें डूब जाते हैं हम लोग बस सुनते सुनते, और वो जीवन में उतरते ही रहता है।
जी जी जी
और धीरे धीरे अभी बहुत कुछ है, बहुत निम्न स्तर पे अभी हम लोग उनको समझ पाए हैं या जान पाए हैं, अभी बहुत कुछ समझना बाकी है।
जी
श्री जी के बारे में बहुत कुछ समझना बाकी है। मैं फ़र्स्ट टाइम ही आया हूँ Vrindavan, और यहाँ की सुना है बहुत महिमा ये है, लेकिन अभी हम लोग पहली बार आए हूँ तो काफ़ी आनंद भी आ रहा है और काफ़ी कुछ अच्छा भी लग रहा है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी। कैसा फील हो रहा है अब जैसे कि जानते हैं महाराज जी आने वाले हैं?
मैं तो रात भर सोया नहीं, मतलब कि आ, कल से ही जैसे ही कल उतरा यहाँ पे, तो कल आते के साथ यहाँ पे जो भी आ, वो था टोकन लिया, उसके बाद उसके बाद रात भर सोया नहीं हूँ, डायरेक्ट यहीं पे आया हूँ कि महाराज जी से पहले दर्शन करना है, उसके बाद ही कहीं जाना है।
जी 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 टोकन। जी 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 जी
तो पहला यही था, बस महाराज जी के दर्शन कर लूँ, तो आनंद ही आनंद है।
जी।
राधे राधे जी।
राधे।
कहाँ से आए आप लोग?
जम्मू कश्मीर से।
आप?
एमपी के धार से आया हूँ मैं।
आप?
मुंबई उल्हासनगर।
अच्छा, तो मुंबई से Vrindavan स्पेशली आने का मकसद महाराज जी से मिलने के लिए।
जी हाँ।
तो कब से सत्संग सुन रहे हैं आप?
मैं छः आठ महीने से सुन रहा हूँ यूट्यूब।
छः आठ महीने सुन रहे हैं। तो जीवन में महाराज जी के सत्संग के प्रभाव से क्या क्या चेंजेस आए आपके?
जी। जी, पहले तो मतलब बहुत चीज़ें के लिए सोचना पड़ता था कि ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, नहीं हो सकती हैं।
जी जी
अभी कोई चीज़ का असंभव कोई चीज़ लगती ही नहीं है, कोई चीज़ से डर नहीं लगता है।
जी जी
पता है करके कि सब कुछ संभव है, जो चाहे हम लोग हासिल कर सकते हैं ज़िंदगी में।
जी
तो अब चीज़ों में विश्वास होने लगा है कि हम लोग जो चाहे वो कर सकते हैं लाइफ में।
तो महाराज जी की क्या क्या बातें सबसे अच्छी लगती है जिसके कारण आप महाराज जी का सत्संग डेली सुनने लगे?
जी, उनकी तो बहुत सारी बातें हैं। एक तो वो जो बातें हैं करके कि ब्रह्मचर्य में रहना चाहिए, तो वो तो बहुत बड़ी बात है करके कि ब्रह्मचर्य में रहने से बहुत ज़्यादा पावर आता है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
और वो मोटिवेट करते हैं कि कोई हम लोग भी भगवान के अंश हैं, तो हम लोग कुछ भी कर सकते हैं, बुरे से बुरा अच्छे से अच्छा।
जी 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 जी
तो बस वही एक चीज़ है कि एक हम लोग को आत्मविश्वास और हम लोग का कॉन्फिडेंस जो है बढ़ा देती है।
जी। कब से महाराज जी का सत्संग सुन रहे हैं?
आठ महीने से महाराज जी का सत्संग सुन रहा हूँ मैं।
आठ महीने से लगातार सुन रहे हैं। तो जीवन में कुछ बदलाव आए आपके?
बहुत सारे बदलाव आए हैं, किसी से डर नहीं लगता है, काम काम और क्रोध के ऊपर नियंत्रण हो गया है।
जी जी
और कभी बुरे ख्याल आता है, महाराज जी के सत्संग सुन लेते हैं तो ख्याल अपने आप दूर हो जाते हैं।
जी जी। आपके जीवन में?
जी बिल्कुल, बहुत सारे चेंजेस आए हैं, बदलाव आए हैं।
जी, क्या क्या चेंजेस है आपके लाइफ में?
तो मैंने बताया कि पहले हम वैसे नॉन वेजिटेरियन थे, पहले खाते थे, अब तो वो सब बंद कर दिया खाना।
जी जी जी
अभी पहले पूजा पाठ भी कभी कभी जाते थे कहीं, तो अब तो डेली का रूटीन हो गया कि वो करना ही करना है, एक घंटा निकालना है, दो घंटा निकालना है, वो करना है।
जी जी जी। तो पहली बार आ रहे हैं क्या आप Vrindavan?
पहली बार ही आ रहे हैं जी।
कैसा लग रहा है अभी यहाँ पे आके?
शब्द नहीं है बताने के हमारे पास में, इतना अच्छा लग रहा है।
जी जी। तो महाराज जी के दर्शन पहले कर चुके हैं या अभी फर्स्ट टाइम आए?
फर्स्ट टाइम ही आए हैं दर्शन करने के लिए।
आप फर्स्ट टाइम आए आप भी?
जी नहीं, मैं फोर्थ टाइम आया हूँ। पहले बहुत साल पहले आया था, पाँच सात साल पहले, लेकिन अभी ख़ास करके बालाजी के लिए आया हूँ।
अच्छा, तो पहले के आने और आपके आने में क्या चेंजेस है?
जी, पहले जो है मैं मंदिर वगैरह में जाता था, ज़्यादा करके मंगला आरती वगैरह सुनता था वो सब हिसाब से।
जी जी जी
और अभी जो है ख़ास करके महाराज जी से ही मिलने आया हूँ और दर्शन कल हो गए हो गए हो चुके मेरे पहले ही, कल ही हो
जी। तो जब जब महाराज श्री का दर्शन करते कैसा लगता है आपको?
जी, मतलब कुछ ऐसे लगता है करके कि एकदम भाव आ जाता है बहुत।
जी जी
ऐसा लगता है करके कि बस वही है कि एक आसक्ति आ जाती है ऐसे।
जी जी
ये मुझे मन करता है कि उनको कभी गले लगाने की, लेकिन वो सब कर नहीं सकते हम लोग।
बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी। तो अभी कैसे फील हो रहा है जैसे कि आपको सत्संग सुनने का सौभाग्य मिल गया?
जी एक्चुअली मैं कल परसों भी आया था, तो कल मुझे मिला नहीं, तो इसलिए आज फिर से आया था सुबह को, तो आज मुझे मिल गया, तो फिर इसलिए टाइम पे आ गया, मुझे अच्छा लगा ऑब्वियसली।
जी। राधे राधे।
राधे राधे भैया।
कहाँ से आए आप?
मैं एमपी से कटनी ज़िले के बौरीवन तहसील से भरदा भटकेरा ग्राम पंचायत से आया हूँ।
अच्छा, क्या करते हैं आप?
मैं अभी पार्ट टाइम जॉब करता था, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ।
जी जी
कृषि खेती बाड़ी होती है।
जी।
जी जी।
तो कब से महाराज जी का सत्संग सुन रहे हैं आप लगभग?
मैं महाराज जी से छः महीना, आज से छः महीना पहले यूट्यूब और इंस्टाग्राम के माध्यम से जुड़ा था, जिससे मेरी लाइफ में बहुत चेंजेस आए।
जी जी। छः महीने से लेके अभी तक क्या क्या चेंजेस आए आपके लाइफ में?
जैसे मेरे छः महीने से लेके अभी तक मैंने लाइफ में कभी ऐसा नहीं हुआ कि जैसे हम लोग रहते थे गाली गलौज करना, मुंह गुटखा उटका ये सब खाना, लगता था कि सब कुछ ख़त्म हो गया।
जी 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 जी
अब मतलब इतना ज़्यादा खाते थे कि घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे कि कहीं कैंसर ना हो जाए, ये नहीं हो जाए, और लोगों को बिलीव नहीं हो रहा कि हम, मैं मतलब महाराज जी की वीडियो देख देख के मैं आज सब चीज़ त्याग दिया।
जी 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 बिल्कुल। तो जैसे कि आपने कहा कि आप पहले से ही अन्य चीज़ों में, व्यसनों में थे, तो अभी जैसे कि आपने सब कुछ त्याग दिया, तो अभी आपके घर वाले क्या कहते हैं?
गुरुदेव भगवान, उनको विश्वास नहीं हो रहा कि गुरुदेव भगवान की कृपा से आज इतना चेंजेस आ गया।
जी जी
जैसे अगर मैं किसी के ऊपर गुस्सा भी होना है तो पहले मेरे को ध्यान आ जाता है गुरुदेव भगवान का कि कहीं गुरुदेव भगवान गुस्सा ना हो जाए कि मैं ऐसे वर्ड बोला तो उन कुछ बोलने के पहले मन में श्री सीताराम भगवान का जप करते रहते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी। तो अ, अ, जब आपने पहली बार महाराज जी के सत्संग सुना तो महाराज जी की सत्संग में ऐसा क्या खास बात लगा या उनकी वाणी में आपने ऐसा क्या देखा जिसके कारण आपको लगा कि जो मेरा ये दुर्व्यसन है ये महाराज श्री के सत्संग के प्रभाव से ही छूटेगा?
ऐसा ये था कि एक्चुअली मैं कभी मार्गदर्शन ठीक नहीं हुआ।
जी जी जी
मार्गदर्शन गुरुदेव के वीडियो देखकर, गुरुदेव के चरणों के ही कृपा से आज मार्गदर्शन सही रहा।
जी जी।
और भविष्य में ये रहता है कि हमेशा भगवान के चरणों से लगे रहें।
पहले से Vrindavan आते थे या अभी पहली बार आ रहे हैं?
नहीं नहीं, ये राधा रानी की कृपा, गुरुदेव भगवान की कृपा हुई जो हम फर्स्ट बार आए और फर्स्ट बार में गुरुदेव के कल दर्शन भी हुए।
जी।
आज सत्संग में हमको टोकन भी मिल चुका है।
तो महाराज जी के सत्संग सुनकर मन में क्या भाव आता है आपके?
मन में ये भाव आता है भैया कि कभी किसी के साथ गलत नहीं करना और कभी किसी को परेशान नहीं करना, बस नाम जप करते रहना है, नाम जप करते रहना है, बस करते रहना, करते रहना।
जी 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 जी। तो आप महाराज श्री को किस रूप में मानते हैं आप?
महाराज श्री को तो मैं भगवान के रूप में मानता हूँ। मैं तो पूज्य देव गुरुदेव भगवान, वो मेरे भगवान के स्वरूप हैं।
जी जी।
जैसे कि आप छः महीने से सुन रहे हैं महाराज जी का सत्संग, तो जैसे कि आपने कहा कि बहुत सारे ऐसे गंदी आदतें जो थी वो महाराज जी के सत्संग से ही अभी सब कुछ त्याग दिया आपने। तो अभी महाराज श्री के दर्शन करने के लिए यहाँ पे आए और आपको महाराज जी की कृपा से टोकन भी मिल गया, तो अभी कैसा फील हो रहा है आपको?
बहुत अच्छा फील हो रहा है। बस ये लग रहा है कि महाराज जी के चरणों से कब लग जाएं और कब महाराज जी के चरणों को चूम लें, बिल्कुल उन उन्हीं के चरणों में खो जाएं। बस यही विनती है गुरुदेव भगवान से।